Hello friends, welcome to sahosoft solutions. दोस्तों, जैसा कि इस सीरीज में हम लोग web development का कंप्लीट कोर्स ट्रेनिंग कर रहे हैं, जिसमें कि हम लोग HTML देख रहे हैं। इस सीरीज के पिछले वीडियो में हमने ये देखा कि किसी इमेज को रिस्पॉन्सिव कैसे करते हैं, किसी पेज पर किस तरीके से हम रिस्पॉन्सिव इमेजेस को लोड करते हैं और उससे क्या बेनिफिट मिलता है। बहुत ही कमाल का वीडियो था इससे पिछला वीडियो, अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर विजिट करिए, उसको देखिए, बहुत ही काम का वीडियो है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Playlist का लिंक है, उसको क्लिक करिए, उस लिस्ट में आपको दिख जाएगा पिछला वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज के वीडियो हम देखने वाले हैं कि लिस्ट इन HTML। HTML में अगर हमें लिस्ट बनाना हो तो कैसे बनाएंगे, कितने टाइप का लिस्ट होता है, लिस्ट का यूज क्या है और लिस्ट का जो टाइप होता है उसमें कौन-कौन से एट्रीब्यूट यूज किए जाते हैं। बहुत ही कमाल का वीडियो, बहुत अच्छे तरीके से देखिए और इसको अच्छे से प्रैक्टिकल करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। देखिए लिस्ट हम क्यों यूज करते हैं। लिस्ट वेब डेवलपर किसी भी रिलेटेड आइटम को एक लिस्ट में दिखाने के लिए, एक ग्रुप में दिखाने के लिए यूज करते हैं। दो तरीके का लिस्ट होता है। पहला होता है अनऑर्डर लिस्ट, जिसमें आप देख रहे हैं बुलेटेड पॉइंट होता है, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये होता है आपका अनऑर्डर लिस्ट, जिसमें कि आप बुलेटेड आइटम दिखाते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका ऑर्डर नहीं है, जस्ट डॉटेड डॉटेड दिखेगा, सारे आइटम इस तरीके से दिख जाएंगे। और एक होता है ऑर्डर लिस्ट, इसमें होता है नंबरिंग दिखा सकते हैं। इसमें ऑर्डर लिस्ट में और भी टाइप होते हैं, आप एबीसी से स्टार्ट कर सकते हैं, वन टू से स्टार्ट कर सकते हैं, रोमन जो वन टू होता है उससे स्टार्ट कर सकते हैं, अपर केस में स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत तरीके के टाइप होते हैं, उससे आप ऑर्डर लिस्ट बना सकते हैं, जिसको हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं बहुत ही डिटेल में। हम अनऑर्डर लिस्ट और ऑर्डर लिस्ट को नेस्टेड करके फिर देखेंगे। अगर एक लिस्ट के अंदर नेस्टिंग करना हो तो कैसे करेंगे, उस पर भी फोकस करेंगे, विद प्रैक्टिकल देखेंगे। तो क्या सिंटेक्स होता है उसको जानना जरूरी है। देखिए सिंटेक्स अनऑर्डर लिस्ट का होता है यूएल। यूएल मतलब अनऑर्डर लिस्ट, और उसके बीच में, ठीक है, हम लिखते हैं लिस्ट आइटम। एल आई मतलब लिस्ट आइटम। यहाँ पर जितने भी आइटम का नेम देंगे लिस्ट आइटम में, वो डॉटेड लग के आएंगे, ये आपका अनऑर्डर लिस्ट हो जाएगा। वहीं पर अगर हम ऑर्डर लिस्ट की बात करें तो जहां पर यूएल लिख रहे थे, यहीं पर आपको ओएल लिख देना है। ओएल लिख दीजिएगा तो ऑर्डर लिस्ट हो जाएगा। और ये सारे लिस्ट आइटम उसी तरीके से आपके बनेंगे। ऐसा नहीं है कि आप अनऑर्डर लिस्ट में कुछ और लिखेंगे। देखिए दोनों जगह केवल ये चेंज हो रहा है, लिस्ट आइटम दोनों जगह सेम सेम है, ठीक है। तो ये हो गया। अगला चीज कि अनऑर्डर लिस्ट में हम कोई टाइप डिफाइन नहीं कर सकते, वो डॉटेड ही आएगा, बुलेटेड ही आएगा। लेकिन ऑर्डर लिस्ट में आप टाइप वगैरह लगा सकते हैं। जैसे आपको वन से स्टार्ट करना, वन टू करना है तो टाइप वन कर देंगे तो वन टू थ्री स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप नहीं भी देते हैं तब भी आपका ऑर्डर लिस्ट में वन टू थ्री ही होगा। अगर अपर केस में ए लिख दीजिएगा तो अपर केस में ए बी सी स्टार्ट हो जाएगा।
लोअर केस में लिखिएगा तो लोअर केस में A B C D start हो जाएगा। अगर आपने कैपिटल आई लिखा तो रोमन नंबर में आपका स्टार्ट हो जाएगा और स्मॉल आई लिखिएगा तो ये भी रोमन नंबर में स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से इसको हम यूज करते हैं। एक एक एग्जाम्पल करके देखने वाले हैं इसके वीडियो के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बोलूंगा कि इस Playlist को भी बुक मार्क करके यहाँ से रख लीजिए ताकि आपको अलग से ओपन ना करना पड़े। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस Playlist का लिंक है, आप इस, इसके अंदर सारे वीडियो को गेट कर सकते हैं। तो उस लिंक पर क्लिक करिए और बुक मार्क करके रख लीजिए ताकि डायरेक्टली आप लिंक पर क्लिक करिएगा तो पूरा वीडियो एक साथ दिख जाएगा, ताकि आपका कोई वीडियो मिस नहीं होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जरूर लाइक करिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उसके बेल आइकन को जरूर क्लिक करिएगा ताकि जैसे मैं दूसरा वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमेशा अपडेटेड रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आते हैं कोड में। और यहाँ पर हम देखिए ये पिछले क्लास का फाइल है तो इसको बंद करता हूँ, एक नया फाइल क्रिएट करता हूँ, list dot H T M L करता हूँ। कंसेप्ट जिस पर बेस्ड है इस वीडियो का उसी नेम से हमने बना दिया एच टी एम एल। यहाँ पर फटाफट जो डिफ़ॉल्ट कोड होता है हमने बना लिया। यहाँ पर लिख देता हूँ लिस्ट एग्जाम्पल्स, ठीक है, लिस्ट एग्जाम्पल्स हमने कर दिया। अब बॉडी में, अब यहाँ पर देखिए हमने क्या किया, यूएल लिया, तो ये हो गया अनऑर्डर लिस्ट। इसके अंदर आप क्या करेंगे, लिस्ट आइटम बनाएंगे। लिस्ट आइटम बनाया आपने, यहाँ पर लिखा आपने, जैसे मान लीजिए कि हमें कोर्सेज का लिस्ट बनाना है तो आप यहाँ पर एक बना लीजिए एच टू लिख लीजिए और लिख दीजिए कोर्सेज, ठीक है। और यहाँ पर लिखिए एंगुलर, यहाँ पर एल आई, यहाँ पर लिखिए रिएक्ट जेएस, फिर एल आई एक और बनाइए, यहाँ पर लिखिए web development, फिर एक और एल आई बनाइए। इस तरीके से जितना भी आपको बनाना है आप बना सकते हैं। नोड जेएस लिस्ट आइटम आप बना सकते हैं यहाँ पर ए डब्ल्यू एस। इस तरीके से अपना जैसे ही आप वेब पेज पर जाते हैं, हम इसको गो लाइव कर देते हैं और चलते हैं ब्राउजर पर, तो आपको वहां पर पूरा का पूरा ये लिस्ट दिख जाएगा। अनऑर्डर लिस्ट में देखिए, अनऑर्डर लिस्ट में दिख रहा है, डॉटेड लगे हुए हैं, ठीक है। इसको हम नेस्टेड भी करना सीखेंगे कि इसमें हम मान लीजिए एंगुलर का टॉपिक लिखना है हमें, तो इसको भी नेस्टेड कर सकते हैं, इसके अंदर एक और लिस्ट बन जाएगा। जैसे कैसे बनेगा उस चलिए मैं दिखाई देता हूँ। इसके अंदर भी मान लीजिए बनाना है तो यहीं पर आप बना सकते हैं, नीचे करिए और यहाँ पर एक और अनऑर्डर लिस्ट लीजिए, ठीक है, और यहाँ पर लिख लीजिए इंट्रोडक्शन।
इंट्रोडक्शन, सॉरी यूएल नहीं, यूएल नहीं, यहाँ पर आप एल आई लेंगे, यहाँ पर आप कर सकते हैं यूएल के अंदर एल आई, हमने टाइपो मिस्टेक किया, ठीक है। यहाँ पर हम इसको कट नहीं कॉपी कर लेते हैं, कट करके यहाँ पर हम लेते हैं लिस्ट आइटम इंट्रोडक्शन एल आई, और यहाँ पर हमने डेटा बाइंडिंग, ठीक है, और टाइपो मिस्टेक अगेन, और यहाँ पर लेते हैं लिस्ट आइटम में डायरेक्टिव। इस तरीके से आपने बना दिया एक और, और नेस्टेड कर दिया आपने। अब ब्राउजर आप चलते हैं, देखिए अब एंगुलर का तो अलग से डॉटेड बन रहा है, फिर इसका भी अलग से डॉटेड बन गया, मतलब इसका लिस्ट इसके अंदर है। इसी तरीके से इसके अंदर ही बना सकते हैं, इसके अंदर ही बना सकते हैं, इसकी जैसे web development के अंदर ही बनाना है आप कर सकते हैं। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी आप कर लीजिए। यहाँ पर एक यूएल लीजिए, यूएल एल आई, यहाँ पर लिखिए H T M L L I C S S L I JavaScript, ठीक है, सेव करिए। देखिए नेस्टेड करके आप देख रहे हैं यहाँ पर, बहुत ही कमाल का चीज। देखिए इस तरीके से आप लिस्ट बनाते हैं। ये रहा आपका और अनऑर्डर लिस्ट, ठीक है। आप यहाँ पर अनऑर्डर लिस्ट का एग्जांपल देखा आपने। अब हम मुझे मान लीजिए कि ऑर्डर लिस्ट बनाना है, तो बस करना कुछ नहीं है। जैसे मान लीजिए इसको हम क्या करते हैं, इसको कमेंट कर देते हैं, कमेंट। अब हम यहाँ पर ऑर्डर लिस्ट बनाते हैं, लिखते हैं। ये जो हम एग्जाम्पल कर रहे हैं, ये फाइल भी आपको चाहिए, एक कोड चाहिए, चाहे पीपीटी चाहिए, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, हमारा चैनल एक है, टेलीग्राम का चैनल है, उसको ज्वाइन करिए और वहां पर आपको सारा कोड और पीपीटी वगैरह पूरा डॉक्यूमेंट्स मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मान लीजिए हम क्या करेंगे, ओएल लिखेंगे, ये हो गया ऑर्डर लिस्ट। अब यहाँ पर एलआई लिखा हमने, यहाँ पर लिखा हमने एंगुलर 16, एलआई लिखा हमने रिएक्ट जेएस, एलआई लिखा हमने नोड जेएस, एलआई हमने लिखा, सब कुछ वही लिखा। जहां पर यूएल लिखा था हमने, वहीं पर हमने ओएल केवल कर दिया जावा, ठीक है, जावा कर दिया हमने, ठीक है, सेव किया हमने। अब इसको देखिए, चलिए ब्राउजर पर, और देखिए यहाँ पर 1 2 3 4 स्टार्ट हो गया। ये आपका ऑर्डर लिस्ट हो गया, मतलब ऑर्डरिंग बता रहा है, और वहां पर ऑर्डरिंग नहीं था, वहां पर क्या था, डॉटेड था। अब दूसरा चीज, इसको भी आप नेस्टेड कर सकते हैं सिंपल, यहाँ पर भी आप नेस्टेड कर सकते हैं। यहाँ पर मान लीजिए कि हमें यहाँ पर नेस्टेड करना है, तो यहाँ पर जरूरी नहीं है कि ओएल के अंदर आप ओएल का ही नेस्टिंग करेंगे, यहाँ पर भी आप ओएल ही लेंगे, ओएल भी कर सकते हैं। जैसे मैंने देखिए, मैंने ओएल लिख लिया और एलआई लिख दिया मैंने इंट्रोडक्शन, ठीक है, और एक और एलआई लिखा हमने डेटा बाइंडिंग, ठीक है, ये हमने मान लीजिए किया, ओएल का अंदर हमने ओएल ही कर लिया, लेकिन आप ओएल के अंदर अनऑर्डर लिस्ट भी लिख कर सकते हैं, जरूरी नहीं है। अब जैसा आपको अच्छा लगेगा वो करेंगे आप। जैसे मान लीजिए इसके अंदर हमें web development के अंदर, चाहे रिएक्ट जेएस के अंदर हमें, चाहे इसी के अंदर हमने यूएल करना है, यूएल कर दीजिए, ठीक है। ओएल के अंदर यूएल या यूएल के अंदर ओएल, कोई किसी का भी नेस्टेड कर सकते हैं आप। देखिए यहाँ पर, देखिए अब यहाँ पर बुलेटेड हो गया। इसी तरीके से आप यहाँ पर भी, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं अनकमेंट कर दूं, सब कुछ पिक्चर क्लियर होना चाहिए, अनकमेंट कर दिया, और इसको मैं चाहता हूं कि ओएल में आ जाए, जो बुलेटेड के अंदर है ये ओएल में आ जाए, तो आप ओएल के अंदर यूएल का नेस्टिंग कर सकते हैं या फिर यूएल के अंदर ओएल का नेस्टिंग कर सकते हैं। देखिए आइए यहाँ पर देखिए, इस वाला अनऑर्डर लिस्ट में हमने ऑर्डर लिस्ट का नेस्टिंग कर दिया, यहाँ पर ऑर्डर लिस्ट में हमने अनऑर्डर लिस्ट का नेस्टिंग कर दिया। किसी तरीके से भी आप बना सकते हैं, लिस्ट बना सकते हैं। ये कमाल का चीज़ है, बहुत ही काम आने वाला है अगर आप वेबसाइट वगैरह पर काम करेंगे तो। अब इसमें मैं ऑर्डर लिस्ट में कुछ और भी टाइप बताता हूँ, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले दिखाया आप लोग को स्क्रीन पर कि ये, ये टाइप आप लगा सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, बता सकते हैं कि इसका लिस्ट यहाँ से स्टार्ट हो, ठीक है, ये सब कुछ कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए, ये अनऑर्डर लिस्ट में नहीं चलेगा, ऑर्डर लिस्ट में ही चलेगा, ठीक है। तो हम इसको फिलहाल के लिए यहाँ पर मैं एक एच आर टैग लगाता हूँ ताकि आपको दिखेगा कि इसका एग्जाम्पल नीचे हम देख रहे हैं, उसका एग्जाम्पल ऊपर देख, देखिए यहाँ बन गया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर हम टाइप बनाते हैं, टाइप, ठीक है, देखिए आ गया। अगर आपने ए अपर केस में लिया तो जो ये ऑर्डर लिस्ट बन रहा था, आइटम जो बना था वन टू थ्री फोर, अब बन चुका होगा ए बी सी डी। देखिए ए बी सी डी बन गया, अपर केस में बन गया, ठीक है। यहीं पर अगर आपने लोअर केस में लिखा है तो ये लोअर केस में बन जाएगा, देखिए लोअर केस में ए बी सी बन गया। दूसरा चीज, यहीं पर अगर आपने कैपिटल आई लिख दिया, ठीक है, तो देखिए रोमन जो नंबर होता है उसमें बन जाएगा वन टू थ्री फोर, ठीक है। यहीं पर अगर आपने स्मॉल आई लिखा है, ठीक है, ये ऑर्डर लिस्ट में ही कर सकते हैं, स्मॉल आई लिखा आपने, ठीक है, देखिए क्या बन रहा है, रोमन स्मॉल में रोमन नंबर में बन गया, ठीक है। अगर यहीं पर आप लिखते हैं, हमने सारा टाइप आई थिंक बता दिया, यहाँ पर हम देखते हैं क्या क्या टाइप आ रहा है, ये सब कुछ हमने बता दिया। वन लिखिएगा तो फिर से ऑर्डर लिस्ट में बन जाएगा, देखिए ऑर्डर लिस्ट बन गया। अब एक चीज और अच्छा से देखिए, जैसे मान लीजिए ऑर्डर लिस्ट हमने बनाया है, हम चाहते हैं कि जो ये ऑर्डरिंग स्टार्ट हो रहा वन टू थ्री से, ये ऑर्डर स्टार्ट हो फाइव से, तो ये आप कर सकते हैं। ये भी कमाल का चीज है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर हो, चाहे अनऑर्डर में नहीं लगेगा, ऑर्डर में ही लगेगा, तो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर लिखिए स्टार्ट, ठीक है, और स्टार्ट लिखने के बाद लिख दीजिए फाइव, सेव करिए, देखिए फाइव से स्टार्ट हो गया होगा, देखिए फाइव सिक्स सेवन।
ठीक है, ये बहुत ही कमाल का चीज़ है। इस तरीके से आप कर सकते हैं लिस्ट को कंट्रोल कि कहाँ से स्टार्ट करना है, टाइप क्या देना है, ये सब कुछ इजीली कर सकते हैं अगर आप HTML में बहुत ही अट्रैक्टिव लिस्ट बनाना चाहते हैं। आई थिंक कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए, आपके हर कमेंट का रिप्लाई मिलेगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप हमेशा अपडेटेड रहें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।